के बारे में एक सवाल है ओम प्रकाश जी का, और कपूरथला से इन्होंने सवाल भेजा है सिंघल जी का। ये कह रहे हैं कि इनके पास 8 शेयर हैं, 800 का भाव है, लंबी अवधि का निवेश है इनका। पूछ रहे हैं क्या और लिया जाए इसको?
ये तो अपनी सारी नेगेटिविटी को ख़त्म कर चुका है, बट मैं नहीं समझता कि ये और ऐड करने की जगह है। ठीक है, कैपिटल गुड्स में बहुत जगह बनती है, यहाँ से बहुत अपसाइड बनता है, लेकिन नहीं, इसका वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो गया है अभी इसको रीअसेस करना। मुझे लगता है आपको वेट करना चाहिए। वैसे भी इस मार्केट में मैं फ्रेश इन्वेस्टमेंट बहुत ही लिमिट करके ही रखना चाहता हूँ। अगर लोअर लेवल मिलता है ना तो इसको इवैल्यूएट कीजिए। और क्लोज है 4200, 10% मतलब 400 रुपये, 400 रुपये मतलब करीब करीब हो गया ये 3800, और 200 DMA है करीब करीब 3700 पे, और एक हाई है 3600 पे। देखिए इसका सपोर्ट बनेगा आपका valuation plus price level put together 36 से 3800 का, वहाँ पे आप इसको रिव्यू कीजिए।
जी, तो अगर सिंघल जी और लेना चाहते हैं आप, थोड़ा सा इंतज़ार कर लीजिए कि आपको अगर 3600 के आसपास के लेवल मिल जाएं, 3600 3800 के बीच में आप देखिए, अगर उन स्तरों पर समीक्षा करके आप इसे खरीदेंगे तो आपके लिए सेफ्टी नेट बेहतर रहेगा। और वैसे भी अगर ज़्यादा चल भी गया, वो लेवल नहीं भी आए, तो आप पहले से निवेशित हैं ही, तो कोई दिक्कत नहीं है। और आपका जो निवेश का स्तर है वो बहुत शानदार है, 800 रुपये पर आपने खरीदा है, अच्छा फ़ायदा आपको हो रहा है, तो ऐसी कोई दिक्कत है नहीं। नीचे आए तो फिर और जोड़ने के बारे में सोचिए, ये कहना है शोमेश जी का।